Assalamoalaikum, welcome back to Bushrascoaching. सबसे पहले चैनल को Subscribe, लाइक और शेयर कर दीजिए क्योंकि मेरे सब्सक्राइबर्स बहुत ही ज़्यादा कम हैं और मैंने वीडियोस बहुत ही ज़्यादा अपलोड की हुई हैं। लोग वीडियोस देखते हैं बट Subscribe नहीं करते और इससे मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं महसूस नहीं हो रहा, ठीक है। तो सबसे पहले चैनल को Subscribe कर लें क्योंकि Subscribe करने के कोई पैसे नहीं जाते। आज हम लोग थ्योरम पढ़ेंगे, तो हमने 15 थ्योरम कर लिए हैं ग्रुप थ्योरी के, अब हम लोग 16 थ्योरम करेंगे, ठीक है ना। तो इस थ्योरम है बहुत शॉर्ट बट थोड़ा सा ट्रिकी सा है। थ्योरम कहता है if H one, H two, H three and so on H N are subgroup of G, then जो इनका इंटरसेक्शन है यानी आई हमें दिया गया है, आई हमारे पास क्या है 1 2 3 एंड एन तक, एन तक है, ठीक है ना, is also a subgroup of G, ठीक है। तो अब हमें इसमें फिर से हमारे पास इंटरसेक्शन का आ रहा है, सब ग्रुप को हमने डिस्कस कर लिया है, किसी को सब ग्रुप के बारे में नहीं पता तो इंट्रोडक्शन वाली वीडियो देख लें, ठीक है। तो ये हमारे पास दिया गया है, अब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे यानी इसको proof करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग लिखेंगे since H one, H two, H three and so on यानी Hn are subgroup, subgroup of G so that जब हमारे पास ये सारे H जो हैं ये सब ग्रुप हैं G के, तो हमें पता है, ओप्स, तो हमें पता है कि इसमें आइडेंटिटी भी होगी। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें आइडेंटिटी को बिलोंग करेंगे, so that E belong to यानी identity belong to H one, identity belong to H two, identity belong to so on यानी identity belong to H N, ठीक है ना। तो जब इन सब में आइडेंटिटी बिलोंग कर रही है तो इससे हमारे पास क्या कंक्लूजन आता है कि जो आइडेंटिटी है वो इनके इंटरसेक्शन में भी बिलोंग करेगी, ठीक है ना। तो यहाँ पर हम लोग लिख देंगे इंटरसेक्शन एन तक जा रहा है, आई हमारे पास क्या है 1 से एन तक है ना, तो ये हमारे पास एच आई में भी बिलोंग करेगा, ठीक है, क्योंकि सब में बिलोंग कर रहा है तो जाहिर बात है उनके इंटरसेक्शन में भी बिलोंग करेगा। अब हम लोग चलते हैं आगे, तो आइडेंटिटी की बात हो गई, अब हम लोग चलते हैं now let A B belong to intersection यानी एच आई का, ठीक है ना, इधर 1 है। अच्छा, तो अगर हम लोग क्या करें कि ए बी हम लोग का बिलोंग कर रहा है इसके इंटरसेक्शन में, तो इससे हमें पता चलता है कि जो ए बी है वो हमारे पास बिलोंग करेगा H1 में भी, ए बी बिलोंग करेगा H2 में भी, ए बी बिलोंग करता जाएगा Hn में भी, ठीक है ना। तो इससे हमारे पास पता चलता है कि इसके इंटरसेक्शन में भी बिलोंग करेगा। अब हम लोग बात करते हैं ए बी इनवर्स की। तो now Let A B inverse belong कर रहा है Hi में, ठीक है ना। तो ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास है कि Hi हमारे पास क्या है, subgroup है, सही है ना। तो यहाँ पर हम लोग लिख देंगे कि Hi is subgroup, अच्छा subgroup, ठीक है, subgroup of G, ठीक है ना। ये हमने थोड़ी सी इंफॉर्मेशन लिख दी यहाँ पे। फॉर ऑल आई जो है वो हमारे पास क्या है, वो हमारे पास 1 2 एंड सो ऑन एन तक है, मैंने पहले से ही बता दिया था। तो अगर ए बी हमारे पास Hi को बिलोंग कर रहे हैं तो ये ए बी हमारे पास इसके इंटरसेक्शन में बिलोंग करेंगे। तो यहाँ पर हम लोग लिखते हैं this implies that कि जो ए बी का इन्वर्स है वो भी हमारे पास क्या होगा, इसके इंटरसेक्शन में बिलोंग करेगा। तो यहाँ पर मेंशन कर देते हैं। और इससे हमारे पास क्या proof होता है, this implies that hence जो इसका इंटरसेक्शन है इस होल का एच यानी आई, वो भी हमारे पास क्या है, एक हमारे पास subgroup है। तो ये था आज का हमारा एक शॉर्ट सा थ्योरम। होप कि आपको समझ आ गया हो। लाइक Subscribe और शेयर करना ना भूलिएगा और वीडियो का इंतज़ार कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग एक और अच्छा सा थ्योरम लाएंगे। Till then watching Bushrascoaching और अपना ख्याल रखिएगा। Thank you so much.